सब्सक्राइब तो हेलो विकी एंप्रेस बेल आइकान तो गेट लेटिस्ट विडियो नोटिफिकेशन्स तो फ्रेंज आज हम आई से स्टी के बारे में जानेंगे जिनों ने अपने लाइफ में बहुत बड़ श्ट्रगल्स और साक्रिफेस करके सफलता हासिल करी हैं ये उनके लिए बहुत बड़ी इंस्परेशन है जो लोग अपने लाइफ में खराब समय आने के बाद गिव अप कर देते हैं हार मान लेते हैं और जो हिस्ति के हम बात कर रहे हैं उनका नाम है नेतु सिंग नेतु सिंग केड़ी कैमपेस के फाउंडर और डारेक्टर है आपको पता है कि केड़ी कैमपेस गौवर्णमेंट जो फ्रुब्य हरुन के लिए इंडिया का नेंबर वन इंस्टूट है आज लोग नीतु सिंग की सफलता को देखते हैं लेकिन सफलता के पहले वो जो स्ट्रागल किया है वो कोई नहीं देखता तो आईए जानते हैं उनकी लाइफ जर्नी नीतु सिंग का जर्म जारकन में ग्रीड हुमें हुआ था जब उन तीन साल की तब उनकी पिता ने दुन्या को अलविदा कह दिया था उन्होंने अपने ट्रेल्ट क्लास सांज जोसर स्कूल स्वारना सीख से की फिर ब्रैजवेशन ग्रीड कालेज हरकन से की कंप्लीट होने के बाद वो डिली लॉकर के लिए आ गए पर उन्होंने कैंपस लॉसेंटर डेली इनुवर्सिटी में अड्मिशन ले लिया वो डिली खाली हाथ आए थे उनके पास पैसे नहीं थे इसलिए वो कॉल सेंटर में नाइट शिफ्ट में जाब करना स्टार्ट कर दिया वो 13-14 आवर जाब करती थी और डे टाइम में कुछ टाइम निकाल कर बच्चों को इंगलिश सिका दी थी उनको बच्पन में बढ़ाने में काफी इंटरेस्ट था फिर एक दिन उनकी लाइफ में एक टार्निंग पॉइंट आ गया वो किसी काम से मुकरजी नगर गई उन्होंने देखा कि मुकरजी नगर एक कोचिंग हब है लाखों स्टूडेंस वहां प्रिपरेशन के लिए आते हैं उन्हों हान देखा है कि उदर पे UPSC के लिए ज्यादर स्टूडेंस थे तो उनकी मन में आया कि मुकरजी नगर को उनकी जरूरत है SSC के लिए शुरू करने कर निच्छे किया लेकिन उनके पस इतना पैसे नहीं थे कि वो एक कोचिंग सेंटर खोले उस समय उनकी मुलाकर राजी समित से हुई जिनसे उन्होंने आगे चल कर शादी भी की इन दोनों साथ में मिलके UPSC के लिए कोचिंग सेंटर चराते थे फिर दोनों ने पार्टनर्शिप में पैरामॉंट इंस्टूट खोलने के निच्छाई किया फिर नेतल सिंग ने रात दिन मेहनित की और पैरामॉंट को एक एक स्टेप आगे ले जाने लगी और देखते ही देखते पैरामॉंट टॉप पर पहुंच गया और पैरामॉंट अपने टॉप पर था और नेतल सिंग अपने सक्सस के टॉप पर थी उन्हों जो चाहे तो वो सोब उनके पास था पर उनके सबसक खराब दोर आना और ये बाकित था तबी उनके जिन्देगे में ये कैसा मोड आया उन्हों सक्सेस से फेलियर को पहुंजिया इंस्टिट में हुए मिसंदरस्टैंडिंग के कारण उन्हें इंस्टिट छोड़ने पड़ा फिर से उन्हें उस जगह पर आकर खड़े गए थी फिर उनसे शुरुवात खी थी इस समय उनकी तरव कोई और होता तो पूरी तरव तूर जाता और शायद दुबारा खड़े होने की हिम्मत नहीं होती और सुसायड के सोचने लगता पर नीतु सिंग हार मानने वाले उनसे में थी नहीं थी उनके मन में एक और एक एक सब्था वो सब्था ट्राय अगेंड नीतु सिंग ने फिर से खड़े होने का नेशाई किया और केड़ी कैमपस की नियू डाल दी और रात दी नहीं देखा मेहनत करती चले गए और केड़ी कैमपस को टर्न आवर 150 करोड है और केड़ी कैमपस टॉप पर है तो इनकी जर्नी में हम एक सीखने को मिलता है लाइफ में एक टाम इतना खराब आएगा तब गिवप करने की सोचोगे लेकिन आप अपने उस टाइम को मेहनत और लगन पार कर लिया आप आने वाले टाइम पे चांपियन होंगे नेवर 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 गिवप तो ये वीडियो आपको कैसी लिखी आप हमको कमेंट नम बताए अगर आपको ये वीडियो पसंद आगी तो लाइक और सब्सक्राइब चरूर करना धन्यावाद